नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं बहुत ही जबरदस्त पेंशन प्लानिंग के बारे में, जिसके तहत ट्रेडिशनल पेंशन प्लान से काफी कम की इन्वेस्टमेंट करनी होगी और उससे काफी ज्यादा का पेंशन मिलेगा। यह एक एलआईसी का स्मार्ट पेंशन प्लान है और यह एलआईसी की पॉलिसी से ही बनेगा। इस स्मार्ट पेंशन प्लान के तहत आप महीने का लगभग सात हजार रुपए इन्वेस्ट करेंगे और जब आपका पॉलिसी पीरियड खत्म होगा तो आपको हर साल लगभग तेरह लाख छत्तीस हजार का रेगुलर इनकम मिलेगा। और यदि आप इसे हर महीना पेंशन लेना चाहते हैं तो आपको हर महीने लगभग एक लाख आठ हजार रुपए का पेंशन मिलेगा। इस प्लान के तहत यदि बीमित व्यक्ति की अनटाइमली डेथ हो जाती है तो डेथ बेनिफिट भी नॉमिनी को मिलेगा और यदि पेंशन चालू होने के बाद डेथ होती है तो बीमा धारक के नॉमिनी को बचा हुआ पेंशन एक साथ जोड़कर मिल जाएगा और साथ ही साथ एलआईसी की तरफ से तीस लाख रुपए अतिरिक्त मिलेंगे। दोस्तों, यकीन मानिए यह कोई हवाई किला नहीं है, यह एक जेन्युइन प्लान है जिसे स्मार्टली डिजाइन किया है, इसलिए इस प्लान को मैंने स्मार्ट पेंशन प्लान का नाम दिया है। यहां पर एक बात बता दूं, यदि आप सात हजार रुपए हर महीने जमा नहीं कर सकते तो पांच हजार करें, तीन हजार करें, दो हजार करें, पांच सौ रुपए करें, या आप सात हजार से ज्यादा करना चाहते हैं तो सात हजार से ज्यादा का भी कर सकते हैं। इस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जितने का इन्वेस्टमेंट करेंगे उसी के अनुसार आपको मंथली इनकम मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, Insurance technical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहां आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस की जानकारी इंश्योरेंस प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। यहां आपको एलआईसी से जुड़े और अदर लाइफ इंश्योरेंस से जुड़े टॉपिक्स, जनरल इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस से जुड़े टॉपिक की ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन मिलती है। आज हम बात कर रहे हैं एलआईसी के स्मार्ट पेंशन प्लान के बारे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि एलआईसी का इस नाम से कोई प्लान नहीं है, यह सिर्फ एक कॉन्सेप्ट है जिसे मैंने स्मार्ट पेंशन प्लान का नाम दिया है। यदि आपकी उम्र 18 वर्ष से लेकर 50 वर्ष तक है तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इसको उदाहरण से समझते हैं। मिस्टर रमेश, जिनकी उम्र 25 वर्ष है, वो 35 वर्ष की पॉलिसी पीरियड के साथ इस पॉलिसी को लेते हैं और सम इंश्योर्ड के रूप में उन्होंने 30 लाख रुपए का चुनाव किया है। तो इसके लिए उन्हें लगभग सात हजार एक सौ बत्तीस रुपए का प्रीमियम भरना होगा और जब उनका पॉलिसी पीरियड खत्म होगा तो उस समय उनकी उम्र 60 वर्ष की होगी और उन्हें हर महीने लगभग एक लाख आठ हजार रुपए का पेंशन मिलना शुरू हो जाएगा और यह उनके 75 वर्ष पूरे होने तक मिलेगा। और मिस्टर रमेश जब इस दुनिया को छोड़कर जाएंगे, उनकी फैमिली को 30 लाख रुपए का भुगतान अतिरिक्त होगा। यदि पॉलिसी पीरियड के दौरान उन्हें कुछ हो जाता है तो नॉमिनी को कम से कम सैंतीस लाख पचास हजार रुपए और साथ में बोनस मिलेंगे। बोनस का अमाउंट इस बात पर निर्भर करेगा कि पॉलिसी कितने साल चली है। पॉलिसी जितने ज्यादा समय तक चलेगी, बोनस का अमाउंट उतना ही ज्यादा होगा। यदि मिस्टर रमेश उनके 75 वर्ष पूरे होने के बाद भी रेगुलर इनकम पाना चाहते हैं तो उन्हें इसके लिए एक और पॉलिसी लेनी होगी। इस पॉलिसी के माध्यम से 90 वर्ष पूरे होने तक की पेंशन प्लानिंग की जा सकती है। मैंने सिर्फ एक पॉलिसी के एग्जाम्पल से इसे बताया है। यदि पेंशन चालू होने के बाद मिस्टर रमेश के साथ अनहोनी हो जाती है तो बाकी बचे हुए पेंशन का भुगतान नॉमिनी को होगा और साथ ही साथ अलग से 30 लाख रुपए भी नॉमिनी को मिलेंगे। दोस्तों, यदि आप ट्रेडिशनल पेंशन प्लान लेंगे तो इतने रेगुलर इनकम के लिए आपको 2.5 से 3 करोड़ रुपए जमा करने होंगे। इस ऑप्शन से आप स्मार्टली एक सेफ इन्वेस्टमेंट में अपनी पेंशन की मेजर रिक्वायरमेंट को पूरी कर सकते हैं। इसलिए मैंने इस प्लान का नाम स्मार्ट पेंशन प्लान दिया है। आपको यह कॉन्सेप्ट कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं। एक्चुअली इस पॉलिसी के खत्म होने के बाद पॉलिसी पीरियड के एंड में मिस्टर रमेश को लगभग एक करोड़ सैंतालीस लाख की मैच्योरिटी मिलेगी, जिसे उन्होंने एक साथ नहीं लिया है। इसे 15 साल के मंथली इंस्टॉलमेंट में लेने का ऑप्शन चुना है, जिसके तहत उन्हें हर महीने का रेगुलर इनकम मिलेगा। दोस्तों, इस रेगुलर इनकम को मैंने एलआईसी के जीवन आनंद प्लान से डिजाइन किया है, जिसके तहत 15 वर्ष से लेकर 35 वर्ष तक का पॉलिसी पीरियड ले सकते हैं और इसकी मैच्योरिटी को 5 साल, 10 साल या 15 साल तक रेगुलर इनकम के रूप में भी ले सकते हैं। अपनी एज, अपनी आमदनी और अपनी जरूरत को ध्यान में रखते हुए आप अपने रेगुलर इनकम को डिजाइन कर सकते हैं। इस पॉलिसी के अंतर्गत आप जितने का भी सम इंश्योर्ड लेंगे उसके 125% की कवरेज मिलेगी और साथ ही साथ मैच्योरिटी के बाद भी पूरे जीवन सम इंश्योर्ड के बराबर की कवरेज मिलेगी, जिसके तहत बीमा धारक जब भी इस दुनिया को छोड़कर जाएंगे नॉमिनी को सम इंश्योर्ड का भुगतान होगा। तो इस प्लान की डिटेल जानकारी के लिए मेरी एलआईसी के जीवन आनंद पॉलिसी की डिटेल वीडियो जरूर देखें। उसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दी है, ऊपर अभी आई बटन पर भी क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें। यदि आपके पास कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को और जुड़ जाएं हमारे साथ इंश्योरेंस प्रोफेशनल से इंश्योरेंस की जानकारी के लिए। और अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।